हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं सुमन। स्वागत है आप लोगों को फिर से मेरे एक नई वीडियो में। ये देखेंगे आज एक angle grinder है, इसका जो Bearing है ये ख़राब हो चुका है। तो कौन सा Bearing ख़राब हुआ है मुझे पता नहीं है। तो जब मशीन चालू करता हूँ आप आवाज़ से पता कर सकते हैं कि कैसा आवाज़ हो रहा है और जो स्पीड है वो स्लो हुआ है, ठीक है। तो इसके वजह से इसको रिपेयरिंग करना पड़ेगा। तो ये मैं खोल लेता हूँ इसका जो स्क्रू है, तो आपको फिर आगे दिखाता हूँ कौन सा जो इसका Bearing है ख़राब हुआ है। तो हम इसको देख के इसका जो Bearing है इसको रिप्लेस करेंगे। तो वीडियो को पूरा देखिए और ये जो काम मैं करने वाला हूँ आप देख के ये वीडियो काम सीख सकते हैं फ्रेंड्स। तो ये देखिए मैं ऊपर का जो इसका पेनियम है, इसका जो ढक्कन ये मैं ओपन कर दिया। फिर अभी ये देख सकते हैं अंदर ये थोड़ा घूम रहा है लेकिन जाम है, तो इसको भी मैं ओपन कर लेता हूँ। आगे देखिए ये 4 स्क्रू रहता है, ये 4 स्क्रू को निकाल देना है, फिर ये बाहर आ जाएगा। इसका जो हाउसिंग है ये बाहर आ जाएगा। ये देखिए, ये देखिए अभी इसको ओपन कर लेना है। फिर ये देखिए इसका जो पेनियम है यहाँ पे ये वाला नीचे वाला जो इसका Bearing है ये पूरा ख़राब हो चुका है और टूट चुका है पूरा। आपको मैं अच्छे से दिखाता हूँ पूरा ओपन करके।
तो फ्रेंड्स ये स्क्रू ड्राइवर के मदद से मैं ओपन कर लेता हूँ। आप देख सकते हैं ऐसे आप 600 मॉडल का कोई भी कार्बन ये यहाँ पे खोल के आप चेंज कर सकते हैं। और मैं ये देख लीजिए दोनों साइड का कार्बन निकाल देता हूँ, बहुत ही आसानी से आ जाएगा, ये देख सकते हैं। फिर इसको क्या करना है, यहाँ पे ऐसा निकाल देना है कार्बन को। फिर आगे से थोड़ा स्क्रू ड्राइवर के मदद से ऐसा ऊपर उठा लेना है इसको, थोड़ा प्रेस होकर बैठता है अंदर। ये देखिए पूरा आर्मेचर जो है बाहर आ गया। और ये आप Bearing देख सकते हैं ये पूरा टूट चुका है, मतलब पूरा अंदर का जो बॉल है वो बाहर आ चुका है और इसका पूरा खत मतलब ख़राब हो गया है, ठीक है। तो अभी इसका जो नट है ये देखिए आगे आ गया, 10 नंबर का पाना लगता है इसको। और ये देखिए ये जो Bearing है ये पूरा टूट चुका है, इसका कवर पूरा बाहर आ गया है, देख सकते हैं। ये जो फ्रेंड्स Bearing है ये 608 नंबर का है, ये देख सकते हैं ये पूरा बाहर आ गया, देखिए। तो फ्रेंड्स अभी ये देखिए ये मेरा हाथ में जो Bearing है ये पूरा नया Bearing है, ये 608 का Bearing है, ये नंबर इसका है। तो ये वाला Bearing हमेशा यहाँ पे लगता है, आप ध्यान रखिए। तो इसको मैं अभी लगाने वाला हूँ इसके अंदर। ये देखिए आसानी से चला गया। फिर इसके ऊपर का ये जो गियर का पेनियम है इसको डालना है। फिर इसका जो नट है इसको लगा के अच्छे तरह से पाना से टाइट कर लेना है। ऐसा देखिए 10 नंबर का पाना यूज होता है यहाँ पे। ये देखिए बस ये टाइट हो गया, ज़्यादा भी नहीं टाइट करना है, आसानी से बैठ जाता है। फिर ये जो आर्मेचर है इसको हम ये मशीन के अंदर डालना है ऐसा देखिए।
बराबर अच्छे से डाल के थोड़ा हैमर मार लीजिए ऐसा। देखिए मैं कैसा मारता हूँ। फिर यहाँ पे थोड़ा चेक करना है कि अंदर बैठा है कि नहीं, Bearing बराबर अच्छे से जाना चाहिए अंदर। फिर यहाँ ऊपर का जो हाउसिंग है इसको लगा लेना है ऐसा, आसानी से आ जाएगा। थोड़ा मैच करके लगा लीजिए बराबर और थोड़ा हैमर मार दीजिए ऐसा, ठीक है। तो इसके बाद इसका जो 4 स्क्रू है इसको आपको लगा के बराबर से टाइट कर लेना है। तो फ्रेंड्स वीडियो अच्छे लगे तो ज़रूर मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ऐसे अच्छे अच्छे वीडियो देखने के लिए और काम सीखने के लिए। तो ये देख सकते हैं मैं ये चारों स्क्रू को टाइट कर लेता हूँ। ये देखिए अभी आप देख सकते हैं चारों स्क्रू टाइट हो गया है। फिलहाल इसको हाथ में ऐसा घुमा के देखना है। ये देखिए बहुत ही अच्छे से फ्री घूम रहा है। तो हमारा जो फिटिंग है ये सही हुआ है, ठीक है फ्रेंड्स। तो अभी क्या करना है, ये मैं अभी कार्बन लगा लेता हूँ, फिर थोड़ा टेस्ट करके देखेंगे अच्छे से घूम रहा है या कुछ प्रॉब्लम है, क्योंकि बाद में आपको ऊपर का गियर लगाना है। इसके बाद क्या होता है, अगर फिटिंग भी थोड़ा गड़बड़ हो गया तो आपका जो गियर है ये टूट सकता है, नहीं तो आर्मेचर भी ख़राब हो सकता है फ्रेंड्स। तो ये बात ध्यान रखिए। पहले मैं अभी कार्बन लगा लेता हूँ, फिर इसको एक बार चला के दिखाऊंगा आपको कि बराबर चल रहा है कि नहीं चल रहा है। ये देख सकते हैं दोनों कार्बन को लगा लेना है ऐसा और टाइट कर देना है अच्छी तरह से। अभी थोड़ा इसको टेस्ट करके दिखाता हूँ आप लोगों को। ये देख सकते हैं चालू किया मैंने, बहुत ही अच्छी तरह से घूम रहा है, कुछ भी प्रॉब्लम नहीं है, पूरा स्मूथ चल रहा है मशीन। तो इसको अभी जो गियर है इसका पेनियम उसको फिटिंग कर लेना है। तो इसको थोड़ा ग्रीज कर दीजिए, क्योंकि ये वाला जो ग्रीज है आपको ये जो पेनियम है ज़्यादा जल्दी ख़राब नहीं होता है ग्रीज के मदद से। तो आपका ग्रीज भी ऐसा आप घर पे भी कर सकते हैं अपना ऐसा पावर टूल्स मशीन को। तो ये अभी ये जो 4 स्क्रू है अभी मैं लगा के इसको टाइट कर देता हूँ। फिर आप देखिए कितने अच्छे से घूम रहा है जो मशीन है हमारा। तो फिर अभी क्या करना है, मैं टेस्ट करके दिखाता हूँ और एक बार। ये देखिए ये भी मैंने चालू किया।
तो फ्रेंड्स वीडियो में कुछ सीखने को मिला है तो प्लीज़ मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए ऐसे अच्छे अच्छे वीडियो देखने के लिए और काम सीखने के लिए फ्रेंड्स। तो ये वीडियो इतना ही है, तो बाकी फिर मिलते हैं और एक नई वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।